यूनिवस्टी के पास कौन-कौन से अप्रूवल्स है, पहले आप अप्रूवल्स जान लीजिए, अप्रूवल्स जानने के बाद में आप कोर्सिस को और भैतर समझ पाएंगे, पर कोर्सिस का जानना भी आपके लिए बहुत जरूरी है, कोर्सिस यूनिवस्टी के पास Agriculture, Science and Technology, जैसे मैंने अभी आपको बताया, Agriculture का यूनिवस्टी ने अप्रूवल लिया हुआ है, तो ये कोर्सिस यूनिवस्टी करवा सकती है, Social, Science and Humanities, जितने भी टोटल प्राइवेट यूनिवस्टी चलती है, मध्यपरदेश में, टोटल 41 जो प्राइवेट यूनिवस्टी चल चलते हैं, यूनिवस्टी कौन सी अच्छी है, कैसे compare करें यूनिवस्टी को, जैसा हमेशा से हम आपको बोलते हैं, जब भी आपको किसी यूनिवस्टी में admission लेना है, यूनिवर्सटी को उसके आसपास की यूनिवस्टी से compare जरूर करें, ऐसे ही किसी भी यूनिवस्टी म पर आप देख सकते हैं। उसी में से एक युनिवस्टी का नाम आता है AKS University. AKS University के पास क्या-क्या तो Approvals है, कौन-कौन से Courses युनिवस्टी ये चलाती है, Hostel कैसा है, साथ में कौन सी Other Universities है जिन से आपको इस युनिवस्टी से Compare करना चाहिए और साथ में ही युनिवस्टी की वेबसाइट क्या बोलती है। ऐसे कई सारे सवाल जो आपके दिल में है AKS University को लेकर अगर आप इस युनिवस्टी में एडमिशन लेना चाहते हैं इस वीडियो को पुरा देखें और साथ की कुछ भी जानना चाहते हैं इस युनिवस्टी के बारे में तो भी आपको complete information हमारी इस वीडियो के माधियम से मिलेगी जैसा कि आप जानते हैं हम complete detail में एक वीडियो लेकर आते हैं और आपको सठीक information देते हैं जिस भी युनिवस्टी पर आपने suggestions ये होते हैं जादा कुछ जानने के लिए AKS University के बारे में दोस्तों बने रही हैं हमारी इस फीडियो के साथ दोस्तों AKS University के बारे में detail में मैं आपको बताऊं से पहले आप कुछ इतना समझ दीजिए कि University established होती है 2011 में 2011 में ये University बनती है सामने आती है admission लेना शुरू करती है University के पास कौन-कौन से Approvals है पहले आप Approvals जान लीजिए Approvals जानने के बाद में आप courses को और भैतर समझ पाएंगे पर courses का जानना भी आपके लिए पहले बहुत जरूरी है तो कौन-कौन से दोस्तों University के पास Approvals है Approvals जानने के लिए पहले आप समझेए कि University के पास UGC है University Grants Commission वहाँ पर University का नाम मेंशन है उसके बना तो University बन नहीं सकती साथ में University के पास जो एक सतना मतलब Government जो मध्यपरदेश Government है वो Establishment के लिए जो भी एक Proposal जब देती है University वहाँ से Approval मिलता है वो आप जाकि University की वेबसाइट से निकाल सकते है UGC का Approval है साथ में Approved by AICT दोस्तों मत्या परदेश की जितनी भी Universities हैं जितनी भी Universities तो मैं नहीं कहूँआ बट Maximum Universities में अच्छी बात यह है कि सभी Universities ने AICT ले रखा है और साथ में ही जातर Universities Paramedical Council में भी अपने आपको एंडोल करा लेती है क्योंकि जितनी भी Vacancies आती हैं कई सारी Vacancies में लिखा हुआ आ जाता है कि जितने भी Students है AICT पास मतलब कोर्स होना चाहिए तब ही वो लोग Vacancy के लिए यह देते हैं पर ऐसा है नहीं जितनी भी Private University चलती है उन्हें AICT के Approval के ज़रूद होती ही नहीं युनिवस्टी के पास AICAR का भी Approval है जैसे आपको B.S.A. Agricultural, M.S.A. Agricultural करना है तो उसके जरूद पढ़ती है N.C.T. का युनिवस्टी के पास Approval है मतलब B.A.D. करवाती है युनिवस्टी B.A.D. करवाती है साथ में युनिवस्टी के पास PCI का Approval है Pharmacy Council of India का आपको युनिवस्टी से करना है B.Farmacy, D.Farmacy, M.Farmacy उसका युनिवस्टी ने Approval लिया हुआ है तो ऐसे कुछ Approvals युनिवस्टी के पास है जिनको आप युनिवस्टी के वेब्सटर जाकर देख सकते हैं बढ़ हम बात करें युनिवस्टी के पास युनिवस्टी में एड्मिशन लो न लो वो तो आपकी चोईस है पर मैं आपको बता दू कि युनिवस्टी को आप बहुत अच्छे से पहले टटोल लें ऐसे एड्मिशन मत लेना बस आप जाएं और युनिवस्टी के बड़े-बड़े साइंस और टेक्नलोजी है मतलब कि युनिवस्टी में आप भी फार्मी डी फार्मी से करने के लिए या फिर आप डिपलोमा पी टेक एम टेक करना चाहते हैं कर सकते हैं युनिवस्टी कोर्स करवाती है एजुकेशन में जो D.A.L.A.D. और B.A.D. मैंने आपको बताया इंजिनरिंग एंड टेक्नलोजी कोर्स इस कम्प्यूटर एप्लिकेशन और आईडी साइंसिज लाइफ साइंस एंड टेक्नलोजी मेनेज्मेंट स्टडी बेसिक साइंसिज एसे कुछ जो कोर्सिस उनिवस्टी साँरे करवाती है दोस्तों कोई भी किसी तरह के डाउट्स है इस उनिवस्टी के बारे में AKS उनिवस्टी को लेकर आप अपने सवालों को ज़रूर पूछे कमेंट बॉक्स में अगला वीडियो किस युनिवर्सटी पर चाते हैं, किस टॉपिक पर किस सब्जेक्ट पर आप चाते हैं, ज़रूर बताना, हम उस पर भी वीडियो लेकर ज़रूर आएंगे, और आपके हर तरह के डाउट को क्लियर करेंगे, बहुत जल्दी विजट करें जो भी आते हैं एजुकेशन के दुनिया में, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले, साथ में लगा बेल आगन जरूर दबा दे, ताकि इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो दोस्तों हम आपके लेकर आसके सबसे पहले, बहुत बहुत शुकर दो जिन्नेवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रने के लिए